गुड मॉर्निंग प्यारे विद्यार्थियों, आज हम इतिहास पाठ भारत में राष्ट्रवाद के बारे में अध्ययन करेंगे। इससे पहले वाले पाठ में आपने यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय के बारे में पढ़ा था, जिसमें आपने इटली जर्मनी के एकीकरण को किया था। उस पाठ में हमने देखा कैसे लोगों में राष्ट्र के प्रति लगाव पैदा हुआ, नए प्रतीक, नए चिन्ह, नए गीत, नए विचार सामने आए जो लोगों को सामूहिक एकता के सूत्र में बाँध रहे थे, और यही राष्ट्रवाद की परिभाषा है। अब हम बात करते हैं भारत की। भारत, जैसा कि आप लोगों को पता है, लंबे समय तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा। अब यहाँ कुछ सवाल मेरे दिमाग में आ रहे हैं जिनका जवाब आप लोगों को ज़रूर आना चाहिए। जैसे, अंग्रेज भारत में कब आए? उपनिवेश का क्या अर्थ है? भारत कब आज़ाद हुआ? आशा करती हूँ आपको इन सवालों के जवाब आते होंगे। फिर भी आप अपने जवाब की पुष्टि कर लीजिए। अंग्रेज भारत में 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के माध्यम से आए थे। प्रारंभ में उनका उद्देश्य भारत के साथ व्यापार करना था, परंतु धीरे धीरे उन्होंने भारत के ऊपर अपना राजनैतिक अधिकार स्थापित कर लिया और यहीं से भारत अंग्रेजों का उपनिवेश बन गया। उपनिवेश, जब एक देश किसी दूसरे देश के ऊपर अधिकार करके वहाँ के संसाधनों का इस्तेमाल अपने देश के लिए करता है तो उसको उपनिवेश बोलते हैं। भारत अब इंग्लैंड का उपनिवेश बन गया था और यहीं से भारत में अपने आप को आज़ाद करवाने की लड़ाई शुरू हो गई और ये कब ख़त्म हुई? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। पर यह इतना आसान नहीं था। भारत के लोगों ने ब्रिटिश शासकों के खिलाफ काफ़ी आंदोलन चलाए और यहीं से भारत में राष्ट्रवाद का विकास हो जाता है। भारत में लोगों में सामूहिक एकता की भावना बढ़ाने में अनेक प्रतीकों का योगदान रहा, जैसे भारत माँ की जय, तिरंगा, वंदे मातरम गीत। यहाँ पर इन्होंने एक सामूहिक एकता की भावना लोगों में भरी, एक जोश उत्पन्न लोगों में हुआ और यहाँ पर आंदोलन चलाए गए। यहाँ इन आंदोलनों में कांग्रेस, जो राजनीतिक पार्टी थी जिसकी स्थापना अठारह में की गई थी, ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस पाठ में हम 1920 के बाद के जो राष्ट्रीय आंदोलन हुए हैं उनकी चर्चा करेंगे, जिसमें महात्मा गांधी जी गांधी जी द्वारा चलाया गया आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, इनकी चर्चा इस पाठ के माध्यम से की जाएगी। इससे पहले कि हम 1920 के आंदोलन की चर्चा करें, उससे पहले कुछ हमारी सामाजिक और राजनीतिक स्थिति भारत की, उनका वर्णन करते हैं, जिससे इस आंदोलन को आगे बढ़ने में मदद मिली। ये था पहला विश्व युद्ध। पहला विश्व युद्ध 1914 से 1918 लड़ा गया, जिसमें भारत ने अंग्रेजों की तरफ से लड़ाई लड़ी। परंतु इस युद्ध के दौरान भारत के लोगों की मुश्किलें काफी बढ़ गई थी, जो इस प्रकार है। पहला कि इस युद्ध के नाम पर काफी अंग्रेजी सरकार ने कर्जे लिए। अब वो कर्जे कहाँ से चुकाए गए? लोगों के ऊपर कर लगा के, यानी कि भारत के लोगों के ऊपर करों की बढ़ोतरी की गई। दूसरा, गाँव के लोगों को जबरन सेना में भर्ती किया गया। जबरन का मतलब है कि उनकी इच्छा न होते हुए भी उनको सेना में ज़बरदस्ती भर्ती किया जाता था। तीसरा, युद्ध के दौरान कीमतें तेज़ी से बढ़ने लगी, जिससे आम लोगों को काफ़ी परेशानियाँ होने लगी। ये परेशानियाँ तो थी ही, साथ में कुछ ऐसी प्राकृतिक आपदाएँ भी हुई जिससे लोगों की परेशानियाँ काफ़ी बढ़ी, जिसमें अकाल था 1918-19, 1920-21, जिसमें काफ़ी लोगों की जानें गई। इसी समय फ्लू नामक महामारी भी फैली, जिसके कारण भी लोगों को काफ़ी नुकसान हुआ। तो यहाँ पर ये परिस्थितियाँ थी जो कि पहले विश्व युद्ध के दौरान हुई और लोगों के कष्टों में वृद्धि कर गई। इसी समय लोगों ने साथ दिया था अंग्रेज़ों का कि इस उम्मीद से कि युद्ध के बाद उनके कष्ट, कष्टों में कुछ कमी आएगी, परंतु ऐसा कुछ नहीं होता है। इसी युद्ध के बाद उनकी मुसीबतें और बढ़ गई और यहीं से हमारे संघर्ष का एक नया दौर शुरू हो जाता है। इसी समय एक नया नेता हमारा सामने आता है जो इस संघर्ष को नया रूप दे देता है, जिनको हम सभी महात्मा गांधी बापू के नाम से जानते हैं। एक नए दौर का आरंभ, जिससे पहले कि हम उनके आंदोलन का ज़िक्र करें, उनके थोड़े से जीवन परिचय के बारे में जान लेते हैं। मोहनदास करमचंद गांधी, जिनका पूरा नाम था, पिता का नाम था करमचंद गांधी, माता का नाम था पुतलीबाई, जिनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को पोरबंदर, गुजरात में हुआ था। ये अपनी कानून की पढ़ाई करने के लिए उन 1888 में इंग्लैंड जाते हैं। अठारह सौ इक्यानवे में ये कानून की पढ़ाई पूरी करके भारत आते हैं। हालाँकि इनकी वकालत ज़्यादा अच्छी नहीं चलती है। ये अठारह सौ तिरानवे में शेख अब्दुल्ला को के केस को लेकर दक्षिण अफ्रीका चले जाते हैं, परंतु जब वहाँ दक्षिण अफ्रीका जाते हैं, वहाँ रंग भेद की नीति, लोगों का शोषण देखते हैं तो उनसे सहन नहीं होता है और वहीं पर वो बस जाते हैं। वहाँ 21 वर्षों तक उनकी, उनका संघर्ष जारी रहता है और उसके पश्चात वो भारत आते हैं 1915 में, और यहीं से हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को एक नया रूप मिल। 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए। एक वर्ष उन्होंने पूरे भारत का भ्रमण किया, भारत की परिस्थितियों को समझा और उसके पश्चात उन्होंने अपने हथियार निकाले अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ने के लिए। अब आप कहेंगे हथियार? हाँ जी, हथियार अहिंसा और सत्याग्रह। इन्हीं हथियारों का इस्तेमाल करके महात्मा गांधी ने इन आंदोलनों को आगे बढ़ाया। अहिंसा, किसी के साथ लड़ाई न करना, और सत्याग्रह यानी कि सत्य के लिए आग्रह। महात्मा गांधी जी का मानना था कि सत्य ही आत्मा का आधार होता है, इसलिए इस बल को सत्याग्रह का नाम दिया गया था। महात्मा जी कहते थे, सत्याग्रह शारीरिक बल नहीं है, सत्याग्रह तो शुद्ध आत्मबल है। सत्याग्रह का अर्थ है, अगर आपका उद्देश्य सच्चा है, यदि आपका संघर्ष अन्याय के खिलाफ है, तो उत्पीड़क से मुकाबला करने के लिए आपको किसी शारीरिक बल की आवश्यकता नहीं है। और इन्हीं विचारों के साथ उन्होंने अपने आंदोलनों को आगे बढ़ाया। उनके यहाँ पर कुछ आरंभिक सत्याग्रह आंदोलनों का जिक्र हम करेंगे। उनमें पहला है 1916 में, जो कि उन्होंने चंपारण बिहार में किसानों की मदद के लिए किया था। बिहार में किसानों से जबरदस्ती नील की खेती करवाई जा रही थी और यहाँ पर महात्मा गांधी ने उन किसानों का साथ दिया और अपने सत्याग्रह का प्रयोग किया और ये प्रयोग उनका सफल भी रहा। इसके पश्चात 1917 में उन्होंने गुजरात के खेड़ा जिले के किसानों की मदद की, जिनके ऊपर करों की बढ़ोतरी की गई थी और यहाँ पर भी महात्मा गांधी का ये प्रयोग सफल रहा। 1918 में गांधी जी ने सूती कपड़ा कारखाना, कारखाने के मजदूरों की मदद करने के लिए सत्याग्रह आंदोलन किया। स्वयं वहाँ पर उनकी जो कमेटी बैठाई गई थी उसमें वो शामिल हुए और यहाँ पर मजदूरों का 35 प्रतिशत दिए में भी बढ़ोतरी उन्होंने करवाई। तो इस प्रकार ये महात्मा गांधी के आरंभिक सत्याग्रह आंदोलन थे जो कि पूर्णतः सफल रहे। और अब इसके बाद हम जिक्र करेंगे 1920 के असहयोग आंदोलन का, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में चर्चा करेंगे। अब यहाँ कुछ प्रश्न मैंने आपको दिए हैं, उम्मीद है कि आप इनके जवाब दे पाएंगे।